अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप लोग? जैसा कि मैंने कल बोला था आप लोगों को कि न्यू वीजा के बारे में हो या वीजा स्टैंपिंग के बारे में, मैं आपको अलग से वीडियो बना करके बताऊंगा। तो ये ओनली सिर्फ उन लोगों के लिए है, ठीक है। तो ये आपके बहुत काम की, क्योंकि आप लोग बहुत परेशान हैं कि आपका न्यू वीजा यूज ही नहीं हुआ, एक्सपायर हो गया, आगे कैसे बढ़ेगा, उस वीजा पे आप लोग कैसे आओगे, कैसे अपडेट होगा। तो इस पे मैं आपको पूरी बात अच्छे से समझाऊंगा, कोशिश करूंगा आप तक बात समझाने की। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए कि लॉकडाउन नहीं था और आपका वीजा लगा था, वीजा आपका दिसंबर में लगा, जनवरी में लगा, फरवरी में लगा, मार्च में लगा, लेकिन 15 मार्च के बाद सऊदी अरब के अंदर में लॉकडाउन हो गया था। जो भी ले लो, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, एक्सपायर हो गया न्यू वीजा। वो कौन सा वीजा के बारे में बात कर रहा हूं, जो वीजा आपके पासपोर्ट में चिपक गया था, बस टिकट लेना था और आप आने वाले थे, करेक्ट। उस वीजा को एक्सपायर हुए तो अब 4-5 महीना हो ही गया होगा लगभग, है ना, क्योंकि वीजा की वैलिडिटी 3 महीने होती है। उस वीजा पे तो आप आ नहीं सके, वीजा नया था आपका, वो वीजा किसी भी काम का था, ड्राइवर का था, पेंटर का था, प्लम्बर का था, इलेक्ट्रिशियन का था या कंपनी का था, किसी भी कंपनी का, किसी भी कफील का था वो वीजा, न्यू वीजा, और वो आपका यूज ही नहीं हुआ, अब तो वो एक्सपायर हो गया, तो वो कैसे बढ़ेगा। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले पता है किनसे बात की, जिनके थ्रू मैं सऊदी अरब में आया था, उन पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। जब वीजा इंडिया में खुल जाएगा, सारी चीजें खुल जाएंगी, तो मैं बता दूंगा आपको कि अगर आप आना चाहेंगे तो उनके थ्रू आ सकते हैं। मैं नाम अभी नहीं बताऊंगा, बाद में बताऊंगा। तो मैंने उनसे बात की, उनसे पूछा, क्योंकि उनके पास तो न्यू वीजा की भरमार है, क्योंकि उनके भी कई लोग आने वाले थे। तो उनसे पूछा, उनसे मेरी बात हुई, ठीक है, तो मुझे समझ में आ गया उनका पूरा समझाने का तरीका। फिर मैंने इंडिया में ऑफिस में, 2-4 ऑफिस में कॉल किया, पूछ लेता हूँ कंफर्मेशन के लिए, क्योंकि हो सकता है कि एक आदमी की बात अलग हो, दूसरी आदमी की बात अलग हो, कुछ फर्क होता है। तो सबका बात कुल मिलाकर के इनका ही बात सेम निकला, जिनके थ्रू मैं आया था। तो इनसे मैंने पूछा वीजा के बारे में, तो इन्होंने कहा कि जिनका वीजा पासपोर्ट पे लग गया था और वो नहीं आ पाए इंडिया से सऊदी अरब में, तो उनको कोई भी परेशान होने की बात नहीं है। जैसे ही सऊदी अरब में वीजा शुरू हो जाता है, इमिग्रेशन शुरू हो जाता है, और अपने इंडिया में वीजा शुरू हो जाता है, इमिग्रेशन शुरू हो जाता है, फ्लाइटें खुल जाती हैं, तो मतलब कि इमिग्रेशन खुलने तक का इंतजार है। तो आपका वीजा जिस ऑफिस से लगा था, जहां से भी आपने काम कराया था, वो एजेंट आपका उस ऑफिस वाले से, उस ट्रैवल वाले से आपका वो वीजा फिर से डेट चेंज होकर के कंप्यूटराइज, मतलब कि उससे सीधा सीधी बात मैं बता दूं तो जो वीजा पहले लगा था वो वीजा पे एक और वीजा चिपक जाएगा आपका न्यू डेट डाल करके।
उसमें कोई भी शक नहीं है। इसके लिए मैं बता रहा हूँ कि वो जो आपका वीजा था, दोबारा ऑफिस में जाओगे, आप पासपोर्ट दोगे, आपका एजेंट मांगेगा, ठीक है, हो सकता है हजार, दो हजार, तीन हजार एक्स्ट्रा ले, ये भी कोई जरूरत नहीं है, ये ऐसे ही लगेगा, ये फ्री में है क्योंकि इसका कोई पैसा चार्ज नहीं है, ठीक है। तो आपका वो वीजा जो है दोबारा से रीशेड्यूल होकर डेट चेंज हो जाएगा, क्योंकि आपका तो वीजा यूज ही नहीं हुआ था। इमिग्रेशन खुलने के बाद इंडिया में, अब इमिग्रेशन कब खुलेगा, जैसे ही फ्लाइटें खुलेंगे, नॉर्मल फ्लाइट खुल जाए या फिर कोई सिस्टम बन जाए, अगर खुल जाती है तो आप आ जाओगे इंशाल्लाह, बिल्कुल आ जाओगे। तो न्यू वीजा वालों लोगों का अभी परेशानी दूर हो गया कि आपका जो वीजा है जहां से आपने काम कराया था वो वीजा आपका दोबारा से चिपकेगा नया और उसको रीशेड्यूल कर दिया जाएगा। जैसा कि मैंने पहले भी जब लॉकडाउन लगा था उसके दो तीन दिन के बाद मैंने बोला था यही बात, अगर पुराने सब्सक्राइबर होंगे तो वो उनको ये बात याद होगी। अब बात कर लेते हैं वीजा स्टैंपिंग की। तो आपके कोई भी रिश्तेदार सऊदी अरब से वीजा भेजे या आपने किसी के थ्रू वीजा मंगवाया इंडिया और वो वीजा लगा ही नहीं, पासपोर्ट में चिपका नहीं था, पासपोर्ट में चिपकना बाकी था और आपका इंडिया में मेडिकल कंफर्म, सब कुछ कंफर्म, बस चिपकना था पासपोर्ट में, तो वो एक्सपायर हो गया। बिल्कुल नहीं, वो जो वीजा स्टाम्प ही नहीं हुआ, आपके पासपोर्ट पे चिपका ही नहीं, उस वीजा की वैलिडिटी एक साल रहती है। समझ रहे हो? जैसे मान लो कि कफील ने वीजा इशू किया, इंडिया भेज दिया, वो वीजा पासपोर्ट पे नहीं चिपका है तो उसकी वैलिडिटी एक साल रहती है। समझ रहे हो? मतलब कि वो वीजा अभी तक पासपोर्ट पे आपका चिपका नहीं है, जिस दिन से चिपक जाएगा पासपोर्ट पे उस दिन से तीन महीने की डेट शुरू हो जाती है उसमें, नाइन्टी डेज, ठीक है। अब बात कर लेते हैं मेडिकल का। आपने गम का मेडिकल कराया और वो गम का मेडिकल सऊदी अरब की वेबसाइट पे नहीं चढ़ा होगा, नहीं समझे, मूफा नहीं लगा होगा उसको। अगर मूफा लग गया होगा तो आपका मेडिकल वैलिड है। जब भी आप जाना चाहोगे, आज कल परसों अगर खुल जाती है, दो महीने के बाद, चार महीने के बाद, तो आपका जीसीसी जो वेबसाइट है वहां पर आपका मेडिकल सबमिट है, बस वीजा की इंतजार है, वीजा आया, काम बनो, निकलो। और जिन लोगों का मेडिकल हुआ उनका मेडिकल मूफा में सबमिट नहीं हो पाया तो उनका मेडिकल एक्सपायर हो चुका है, उनको दोबारा से मेडिकल कराना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारी आपकी परेशानी दूर हो गई, समझ में आ गया आपको। अब बात कर लेते हैं इंटरव्यू का। कितने लोग इंटरव्यू दे करके आए थे लॉकडाउन से पहले कि अब आजकल में वीजा आ जाएगा या आपको फोन करेंगे तो उनका दोबारा से इंटरव्यू होगा। देखिए, ये कंपनी के ऊपर है कि आपका दोबारा इंटरव्यू लेते हैं या नहीं लेते हैं, या उनको जरूरत है अभी या नहीं है, या हो सकता है उससे ऊंचे ओहदे पे आपकी जरूरत हो। तो ये जब तक अपने इंडिया में सारा ऑफिस ढंग से नहीं खुल जाता, वीजा का काम शुरू नहीं हो जाता, तब तक इस पर कोई भी कोई भी तरह का कमेंट आपको जवाब नहीं दे सकता, ठीक है। अब बात कर लेते हैं न्यू वीजा की। तो न्यू वीजा इशू हो रहा है, जब सऊदी अरब में एम्बेसी ही बंद है, वीजा इशू नहीं हो रहा है। यहाँ पर सऊदी अरब की जो वेबसाइट है वो सब अभी बंद है, कोई भी वीजा इशू ही नहीं हो रहा है, तो आपका नया वीजा भी कहाँ से मिलेगा? जिनके पास पहले का वीजा है वो तो अभी आ ही नहीं पा रहे, तो न्यू वीजा इशू कैसे होगा? हाँ, एक आपको आशा की किरण देता हूं, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से सऊदी अरब में सब कुछ पहले की तरह हो जाएगा। न्यू वीजा इशू मेरे हिसाब से एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस में सऊदी अरब में नॉर्मल फ्लाइट चालू हो जाएंगी पहले की तरीके से।
तो हो सकता है न्यू वीजा इशू होना शुरू हो जाए। मगर अभी भी कहीं भी वीजा इशू नहीं हो रहा है, कोई भी किसी तरीके का वीजा इशू नहीं हो रहा है, ठीक है। तो ये सारी डिटेल्स थी। अब बात कर लेते हैं इकामा की रिन्यू की। जिनका इकामा रिन्यू हो गया है तीस सितंबर तक सब लोगों का बढ़ जाएगा, बढ़ा है कई लोगों का। आप देखो कितने कितने भाइयों को मैंने बोला अपने कफील से बात करो, कंपनी से बात करो। कई लोगों का मैसेज आया मेरे पास में, जावेद भाई आठ महीना, एक साल, छह महीने की मेरी वैलिडिटी बढ़ाई गई है वीजा की, इकामा की वैलिडिटी बढ़ी है, कफील ने बढ़वाया है, तो आप भी कोशिश कर लो। यहाँ पर देखो सऊदी अरब ने पहले एक ही बार वीजा की वैलिडिटी बढ़ाई थी, फिर दो बार बढ़ाया, फिर तीसरी बार बढ़ाया। जब तक यहाँ पे नॉर्मल ढंग से फ्लाइटें नहीं खुलेंगी, लोग आ नहीं सकेंगे, तो इनको यहाँ से बढ़ाना पड़ेगा। अब ये दोबारा कब बढ़ाएंगे नहीं बढ़ाएंगे भाई मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता, माफी चाहता हूँ आपसे, इस बारे में मैं अभी आपको नहीं बता सकता। जब आगे बढ़ेगा या कोई ऐसी अपडेट आएगी तो मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल तीस सितंबर तक की वैलिडिटी है, तो आगे आपको बढ़वाना है तो अपने कफील या कंपनी से बात कर लो। आप सोच रहे होंगे आपका कफील या कंपनी वाला आपसे बात ही नहीं कर रहा है, तो अब आप इंतजार कीजिए, सब्र का फल मीठा होता है। कितने भाइयों ने सब्र किया, जिनका वीजा बढ़ने ही वाला था उनका भी बढ़ चुका है। तीस सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक भी बढ़ा है कई लोगों का। भाई मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, जो मेरे पास मैसेज आता है, भले मैं मैसेज देखता हूँ रिप्लाई नहीं करता हूँ, कमेंट देखता हूँ रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि मेरे पास में काम बहुत सारा रहता है। तो अभी आपको इसमें पूरी बात समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो न्यू वीजा वाले को परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं मालूम है, मुझे पता है कि आप परेशान हैं, क्योंकि घर से आपको परेशानी झेलनी पड़ रही है, घर वाले बोलने बोल रहे हैं। अब खैर बाकी तो मैंने समझा दिया आप लोगों को, अब आपके हाथ में है। यहाँ पर तो अपने इंडिया में फ्लाइट ही नहीं खुली है, तो यहाँ पर लोग कैसे आएंगे, ठीक है। तो ये था पूरा सिस्टम। अभी जो भी लोग आ रहे हैं छुट्टी वाले आ रहे हैं, ठीक है, जो भी लोग आ रहे हैं इंडिया से छुट्टी वाले लोग आ रहे हैं, क्योंकि फ्लाइट अभी सही ढंग से खुली नहीं है, चार्टर फ्लाइट के थ्रू ये लोग आने वाले हैं, ठीक है। बेसिकली जो मैंने आपको बता दिया, कल की वीडियो मैंने आपको बता दिया था। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह हाफिज।
Robotics.